सनातन धर्म में आपके घर या ओफिस में कुछ विशेश पेड़ पोधे लगाना शूप माना जाता है और वास्तूर सास्त्र के हिसाब से भी कुछ पेड़ पोधों को लगाना शूप माना गया है आज हम जिस पोधे की बात कर रहे हैं वह है मनी प्लांट तो आईए जानते पंडित गिरजेश चत्रुवेदी से कि यह पोधा किस दिशा में लगाना चाहिए और क्या कुछ इसके लगाने के फाइद है रादे रादे मैं जोतिश आचारिये गिरजेश चत्रुवेदी ताधा कृष्ण मंदिर से जो मनुष्य बरकत को लेकर काफी परेशान है और धन कमा कमा कर ठक चुका है और धन की बचत नहीं हो पा रही है इसे मनुष्य को अपने घर में मनी प्लांड का पोधा लगाना चाहिए मनी प्लांड जो की धन का प्रतिक होता है मा लश्मी को प्रसंद करता है भगवान विश्नु को प्रसंद करता है जो भक्त मनी प्लांट घर में लगाता है उसके यहां धन की कमी नहीं होती बरकत की कमी नहीं होती मनी प्लांट हमेशा जक्षिन या पुर्वजिशा में लगाएं जो कि भगवान गणेजी की क्रपा उस पर विशेश होती है साथ ही money plant लगाते समय ध्यान दखे कि money plant की जो बेल है वो हमेशा उफर की और जाएं यदि नीचे की और money plant की बेल आती है तो ऐसे में हमें नुकसान उठाना पड़ सकता है इसलिए money plant का ध्यान दखे लगाते समय बेल का मुँ उफर हो उससे आपको मा लचमी तदा भगवान विश्णों की विशेश क्रपा होगी राधे राधे